हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम एक नए टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो उससे बात करने से पहले, जब 1945 में जब सेकेंड वर्ल्ड वार समाप्त हो गया था, ख़त्म हो गया था 1945 के बाद यूएन जो है, यूनाइटेड नेशंस जो है वो एग्जिस्टेंस में आया। 44 जो कंट्रीज़ जो उसके मेंबर्स थे, उनके जो डेलीगेट्स थे, उन्होंने ये महसूस किया कि इस तरह का ऑर्गेनाइजेशन बनाया जाए जो कि वर्ल्ड लेवल पे कल्चरल पीस को प्रमोट कर सके और जो एजुकेशन है उस इंटेलेक्चुअल और मॉरल वैल्यूज़ को साथ साथ लेके चल सके। तो इसके लिए यूनाइटेड नेशंस ने क्या किया, यूनेस्को स्थापित किया, यूनेस यूनेस्को की स्थापना की। यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है? United Nation Educational Scientific and Cultural Organization, UNESCO की फुल फॉर्म है। अब जब से यूनेस्को अस्तित्व में आया, जब से इसको बनाया गया, जब से इसको स्थापित किया गया, तभी से यूनेस्को ने एक लीडिंग रोल प्ले किया है इस तरह की एजुकेशन को प्रमोट करने में, जो कि फ्यूचर की एजुकेशन हो, जो कि इस वर्ल्ड के अंदर जो है पीस ला सके और लोगों को इंटेलेक्चुअल और मॉरल वैल्यूज़ जो है उनकी साथ साथ डेवलप कर कर सके। इस तरह की एजुकेशन को प्रमोट करने में, यानी कि फ्यूचर एजुकेशन को प्रमोट करने में एक लीडिंग रोल प्ले किया यूनेस्को ने। अब यूनेस्को ने इसके लिए क्या किया, इस तरह की फ्यूचर एजुकेशन कायम करने के लिए जो कि कल्चरल पीस के लिए काम कर सके और लोगों की जो इंटेलेक्चुअल और जो मॉरल वैल्यूज़ हैं उनको इकट्ठा करके ले लेके चल सके, इस तरह की एजुकेशन को को प्रमोट करने के लिए यूनेस्को ने जो कमीशन स्थापित किया अपनी जनरल कॉन्फ्रेंस के अंदर, एक ऑफिशियली एक कमीशन स्थापित किया गया था 1993 के अंदर, जिसका मेन मकसद जो है फ्यूचर की एजुकेशन को ही देखना था, उसको प्रमोट करना, उसके बारे में अपने व्यूज़ देना, उस कमीशन का ये मकसद था। अब इस कमीशन ने जो अपनी रिपोर्ट पेश की नियर अबाउट थ्री इयर्स के बाद 1996 में इस कमीशन ने, जो ये कमीशन बनाया गया था, उसने अपनी रिपोर्ट पेश की थी और ये बहुत ही इन्फ्लुएंसिंग, एक सेमिनल रिपोर्ट इसको बोलते हैं, सेमिनल होता है इन्फ्लुएंसिंग, बड़ी इन्फ्लुएंसिंग रिपोर्ट थी और बड़ी एम्बियस डॉक्यूमेंट है जिसका एक स्पेसिफिक गोल है। एम्बियस होता है जिसका एक स्पेसिफिक गोल हो फ्यूचर एजुकेशन के लिए, कि फ्यूचर एजुकेशन किस तरह की हो, उसके बारे में ये रिपोर्ट है। अब इस रिपोर्ट के अंदर इस कमीशन ने, जो कमीशन एस्टेब्लिश किया गया था, इस रिपोर्ट के अंदर ना सिर्फ कमीशन ने जो है एजु करंट एजुकेशन प्रोसेस है उसको आइडेंटिफाई किया है, साथ साथ फ्यूचर में भी किस तरह के अटेम्प्ट्स होने चाहिए एजुकेशन के बारे में, किस तरह की एजुकेशन होनी चाहिए for all sector all around the world. हर एक सेक्टर के लिए, जो संसार के जो किसी भी सेक्टर, चाहे वो बिजनेस सेक्टर ले लीजिए, किसी भी सेक्टर के लिए किस तरह की एजुकेशन होनी चाहिए उसके बारे में अपने व्यूज दिए हैं इस कमीशन ने। It attempts to identify both state of play. State of play का मतलब होता है करंट जो चल रहा है, करंट प्रोसेस जो है एजुकेशन का, and desirable future direction for education across all sectors around the world, कि फ्यूचर में किस तरह की एजुकेशन हो, वर्ल्ड वाइड किस तरह की एजुकेशन हो। इस कमीशन ने इस इस इन दोनों चीज़ों को आइडेंटिफाई किया। अब अगर हम इस कमीशन की बात करें, 1993 में इस कमीशन को एस्टेब्लिश किया गया था, यूनेस्को ने इसको एस्टेब्लिश किया था, जिसको यूनेस्को फंड देता है, फंडेड बाय यूनेस्को। पर ये जो कमीशन है ये इंडिपेंडेंटली काम करता है फ्यूचर एजुकेशन के बारे में, जो भी रिपोर्ट तैयार करनी है, जो भी काम करने हैं अपने लेवल पे, वो इंडिपेंडेंटली काम करता है। यूनेस्को का उसके अंदर कोई इंटरफेरेंस नहीं होता, वो सिर्फ उसको फंड करता है। और ये जो यूनेस्को ने जो कमीशन सेटअप किया था 1993 में, इसके जो चेयरमैन थे जैक्विस डेलर, इसलिए इस कमीशन को Delors Commission के नाम से भी जाना जाता है, जो ये 1993 में एस्टेब्लिश किया गया था यूनेस्को के द्वारा। अब इस कमीशन के अंदर 15 मेंबर्स थे जो अलग अलग कंट्री से थे, डिफरेंट कल्चरल बैकग्राउंड था उनका, डिफरेंट ऑक्यूपेशनल बैकग्राउंड था। उसमें इंडिया के भी एक थे मिस्टर करण सिंह थे, जो कि एक फेमस डिप्लोमेट भी रहे हैं और एजुकेशन मिनिस्टर भी रहे हैं, उन्होंने बहुत सारी बुक्स भी लिखी हैं। तो 1993 में इस कमीशन को अपॉइंट किया गया था। अब इस कमीशन ने वर्ल्ड वाइड लेवल पर तीन साल तक, नियर अबाउट थ्री इयर्स तक वर्ल्ड वाइड लेवल पर इन्होंने जो भी एजुकेशन है उसको अच्छी तरह से स्टडी किया, अच्छी तरह से उसका गहन अध्ययन किया और इस उनके सामने स्टडी करते सामने उनके सामने जो सबसे बड़ा चैलेंज आया, एक तो जो एजुकेशनल जो सिचुएशंस थी अलग अलग कंट्री की अलग अलग तरह की थी, इतनी सारी डाइवर्सिटी थी एजुकेशन सिचुएशंस में। दूसरा जो है एजुकेशन के बारे में जो कॉन्सेप्ट था वो अलग अलग तरह का था वर्ल्ड वाइड जो है। तीसरा जो है अलग अलग तरह का एजुकेशन स्ट्रक्चर था डिफरेंट कंट्रीज के अंदर। और एक और चीज़ थी plus the huge volume of research material available, और इतना सारा रिसर्च मटेरियल अवेलेबल था। ये सारे चैलेंजेस उनके सामने आए जब उन्होंने तीन साल तक पूरे वर्ल्ड वाइड एजुकेशन सिस्टम को स्टडी किया। और उसके बाद तीन साल तक इन्होंने स्टडी करने के बाद इस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट पेश की जिसका जिसका नाम था, जिसका टाइटल दिया गया था कि लर्निंग क्या है, द ट्रेजरर विद इन, कि आपके अंदर ही है सब कुछ, खजाना आपके अंदर ही है, जिसको प्रमोट करना है सिर्फ। इस तरह का टाइटल दिया गया था इस रिपोर्ट को 1996 के में। अब हम आज के टॉपिक में यही बात करेंगे कि जो ये कमीशन ने जो अपनी रिपोर्ट पेश की थी, Delors Commission जिसको हम बोलते हैं, जिस जो कमीशन ने अपनी रिपोर्ट पेश की थी, उसके क्या फीचर्स थे, उसके बारे में हम बात करेंगे। फर्स्ट जो फीचर था long term view of education, कि रिपोर्ट ने रिपोर्ट में उन्होंने ये बात की गई कि एजुकेशन का जो है एक हमें शॉर्ट टर्म व्यू लेके नहीं चलना है, एजुकेशन का लार्ज टर्म व्यू होना चाहिए, लॉन्ग टर्म व्यू है उसका। जैसे हम छोटे फ़ायदे के लिए ऐसे काम कर जाते हैं कई बार, जैसे हम वर्ल्ड वाइड भी हम क्या करते हैं अपने फ़ायदे, कंट्रीज़ जब भी वर्ल्ड वार भी हुई है तो वो किस लिए हुई है, कुछ एक देश अपने फ़ायदे के लिए वहाँ पे, और इतने जो निर्दोष लोग मारे गए हैं, इतना सब हुआ, तो उसको देखते हुए उन्होंने बोला कि जो एजुकेशन है वो इस तरह के काम करे, उसका लॉन्ग टर्म व्यू होना चाहिए कि इसके लॉन्ग टर्म में क्या नुकसान होंगे अगर हम इस तरह की सिर्फ टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट करते गए, सिर्फ हम एक दूसरे से आगे बढ़ने की होड़ में लगे रहे, तो उसका ये शॉर्ट टर्म व्यू होता है जिसमें हम आगे के कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में नहीं बात करते, सोचते हैं कि फ्यूचर जनरेशन के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा, ये शॉर्ट टर्म व्यू। तो उन्होंने बोला कि जो एजुकेशन का जो है हमें फ्यूचर के अंदर जो एजुकेशन होगी उसका लॉन्ग टर्म व्यू लेके चलना पड़ेगा कि हमें अभी तो ठीक है हमें इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट करनी है, जब भी एजुकेशन देनी है तो इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट करनी है, पर साथ साथ मोरल वैल्यूज़ को भी लेके चलना है ताकि वर्ल्ड वाइड जो है पीस को बना के रखा जा सके, शांति को बना के रखा जा सके। इस तरह की बात की गई इस कमीशन में। इसके लिए एक कोट भी दिया था डेलर ने, एन इन एजुकेशन क्या है, an indispensable assets in its attempt to attain the ideals of peace, freedom and social justice. Delors Commission ने अपनी रिपोर्ट में ये कोट दिया है कि एजुकेशन क्या है, एक इनडिस्पेंसेबल मीन्स एक एसेंशियल एक एसेंशियल इक्विपमेंट है हमारे पास, एक एसेंशियल चीज, एक एसेंशियल हथियार है जिसकी हेल्प से हम पीस को भी मेंटेन करके रख सकते हैं, फ्रीडम भी मेंटेन कर सकते हैं, लोगों को फ्रीडम भी महसूस करा सकते हैं, सोशल जस्टिस की भी बात बात भी कर सकते हैं। तो इस तरह का व्यू लेके चला गया था इस रिपोर्ट में कि फ्यूचर एजुकेशन किस तरह की होगी, उसका एक लॉन्ग टर्म व्यू होगा, ना कि शॉर्ट टर्म, यानी कि छोटी फायदे के लिए हम लॉन्ग टर्म का नुकसान नहीं करेंगे। इसमें वही बात की गई थी जो हमने लास्ट टॉपिक में, इसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की गई थी कि हमने फ्यूचर के बारे में भी सोचना है, ना सिर्फ प्रेजेंट के बारे में।
सेकंड जो इसमें बात की गई, सेकंड फीचर जो था हारमोनियस डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमंस, कि यहाँ पे सिर्फ ये जो रिपोर्ट थी एजुकेशन के उस ट्रेंड्स के बिल्कुल अगेंस्ट थी जो कि सालों से हमारे यहाँ चलता आ रहा है वर्ल्ड वाइड लेवल पे, जिसमें सिर्फ किसके ऊपर प्रेशर दिया, दिया जाता है, इकोनॉमिक उसके ऊपर और फाइनेंशियल उसके ऊपर, जो कि हम शॉर्ट टर्म गोल मानते हैं। इकोनॉमिक ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने पे, फाइनेंस बढ़ाने पे, हर एक कंट्री को लेके ले, देख लीजिए, चाहे पर्सनल लेवल पे है चाहे हम नेशनल लेवल पे हैं, हम इस तरह की एजुकेशन को प्रमोट करते हैं कि जो सिर्फ क्या करे, पैसा कमाने के ऊपर, इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर ज़्यादा जोर देती है। तो इस कमीशन ने इस तरह की एजुकेशन को बिल्कुल नकारा जिसमें सिर्फ शॉर्ट टर्म गोल के ऊपर एम्फेसाइज था, और वो शॉर्ट टर्म गोल क्या था, सिर्फ इकोनॉमिक ग्रोथ करना। उन्होंने बोला कि शॉर्ट टर्म इकोनॉमिक इस गोल के चक्कर में हम अपनी जो फ्यूचर जनरेशन है, जो अपने बच्चे हैं, उनको बिल्कुल इग्नोर करते जा रहे हैं। कमीशन ने इस बात पे भी जोर दिया कि कोई एजुकेशन जो एक ऐसा कोई चमत्कार नहीं है, एक ऐसा कोई मैजिक फॉर्मूला नहीं है जिससे हम ग्लोबल लेवल पर सब तरह के आइडियल्स को प्राप्त कर लेंगे, कि एजुकेशन ले आए तो हम हर तरह के आइडियल्स को प्राप्त कर लेंगे। ये तो एक ऐसा प्रिंसिपल है जिसके हेल्प से, ये एक ऐसे सिद्धांत है, एक ऐसा प्रिंसिपल है जिसकी हेल्प से हम हारमोनियस डेवलपमेंट कर सकते हैं किसी एक पर्सन की। और जो ये इतनी सारी मुश्किलें जो वर्ल्ड लेवल पे हमें आती हैं, जैसे पॉवर्टी की है, इग्नोरेंस की है, एक्सक्लूशन या इग्नोरेंस जिसको बोलते हैं कि कुछ एक सोसाइटी या कुछ एक कम्युनिटी है जिनको बिल्कुल इग्नोर कर दिया जाता है, चाहे वो रेस के बेस पे लगा लीजिए या रिलीजन के बेस पे लगा लीजिए। इस तरह की ऑपरेशन ऑफ वॉर, जो ये लड़ाई झगड़े होते हैं वर्ल्ड लेवल पे, जो वॉर होती हैं, उस तरह के ये एक ऐसा फंडामेंटल प्रिंसिपल माना गया इसको, एजुकेशन को, जिसकी हेल्प से इन सारी चीज़ों को दूर किया जा सकता है, पॉवर्टी को, एक्सक्लूजन ऑफ इग्नोरेंस को और ऑपरेशन ऑफ वॉर को। इन सबको दूर करने के में ये एक बहुत बड़ा टूल या एक बहुत बड़ा सोर्स साबित होगी हमारे लिए एजुकेशन। इस तरह की बात की गई थी इस रिपोर्ट के अंदर। तीसरा जो था फीचर था इस रिपोर्ट का, change in the world scenario. Report के, के अकॉर्डिंग, इस रिपोर्ट में ए, के अकॉर्डिंग उन्होंने इस बा, ये बात की गई कि वर्ल्ड का जो सिनेरियो है एजुकेशन का अब चेंज हो चुका है। वर्ल्ड जब अब जो है, जो कंट्रीज हैं वो इंडस्ट्रियल एज से निकलकर इंफॉर्मेशन एज के अंदर एंटर गए। इतना सारा नॉलेज का, इंफॉर्मेशन का भंडार है हमारे पास, उसको समेटना ही मुश्किल है। तो ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट कर, इस तरह के एनवायरनमेंट में हम काम कर रहे हैं अब प्रेजेंट जो सिनेरियो है, the environment within which nations, governments, organisation and individual live has changed, जिसमें हम जी रहे हैं, कोई नेशन जो है चल रहा है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, जो इंडिविजुअल है, इस तरह के एनवायरनमेंट में काम कर रही है जो बिल्कुल चेंज हो चुका है।
और या फिर चेंज होने के कगार पे है, धीरे धीरे चेंज हो रहा है। This situation has created new tension all around and demand solution to problem. अब ये जो इस तरह की सिचुएशन है, जो एनवायरनमेंट जो चेंज हो रहा है, तो उसके लिए ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि हम जो है वर्ल्ड जो सिनेरियो है जो चेंज हो रहा है, हम इंडस्ट्रियल एनवायरनमेंट्स, इंडस्ट्रियल एज से निकलकर इंफॉर्मेशन एज में एंटर कर गए हैं, जहाँ पे नॉलेज का भंडार है। तो इस तरह अब इस इस तरह के एनवायरनमेंट के अंदर बहुत सारी टेंशन्स हैं और उसके लिए एक सॉल्यूशन फाइंड आउट करने का चैलेंज था हमारे है हमारे पास। तो इस इस तरह की बात की गई थी, इस ये एक फीचर था इस रिपोर्ट का। तीसरा जो है tension of the modern world. अब जो अभी हमने लास्ट में बात की कि सिनेरियो चेंज हुआ है, वर्ल्ड सिनेरियो चेंज हुआ है, इस तरह का एनवायरनमेंट में अब नेशन जो है काम कर रहे हैं, इस तरह के एनवायरनमेंट में ऑर्गेनाइजेशन इंडिविजुअल काम कर रहे हैं, तो इतनी सारी टेंशन है वर्ल्ड के अंदर। तो वो कौन सी टेंशन्स हैं, tension of the modern world, आज के जो मॉडर्न वर्ल्ड की क्या कौन कौन सी टेंशन्स हैं। प्रेजेंट सिनेरियो के अंदर a number of tensions which needed to be fronted and if not reconciled, कि अगर उनको या पूरी तरह से ना भी दूर किया जाए, बहुत सारी टेंशन्स हैं वर्ल्ड वाइड, अगर उनको पूरी तरह से ना भी दूर किया किया जा, नहीं भी दूर किया जा सकता, उनकी तरफ ध्यान देने की जरूरत है, at least acknowledged and manage constructively, कि उनको उनके अंदर उनके लिए उसमें ध्यान देने की जरूरत है और उनको मैनेज करने की जरूरत है इस तरह की प्रॉब्लम्स को। अब वो टेंशन किस तरह की हैं world wide, tension between global and the local, कि अब जो अब अब जो लोग आ रहे हैं निकल के, अब जो एजुकेशन जिस तरह के ह्यूमन बींग्स तैयार कर रही है, अब उसमें क्या है कि लोग जो है ग्लोबल, अब जो सिनेरियो जो है ग्लोबल हो गया है, ग्लोबल नीड्स के अकॉर्डिंग, ये नहीं है कन्फाइंड नहीं है वो एक कम्युनिटी से, एक सोसाइटी से कन्फाइंड नहीं है सिर्फ। अब जो एजुकेशन जो है वो ग्लोबल लेवल पे आ चुकी है, एक एक जैसा ही एक तरह की एजुकेशन जो है ग्लोबल लेवल पे है, ग्लोबल ग्लोबल सिटीजन बनाती है वो, ग्लोबल लेवल पे एक तरह के सिटीजन, सिर्फ एक कम्युनिटी से कन्फाइंड नहीं है वो। तो यहाँ पे इस तरह की टेंशन थी कि अगर ग्लोबल लेवल की एजुकेशन है तो क्या हम अपनी जो कम्युनिटी उसको बचा के नहीं रख सकते, उसकी जो रूट्स हैं उनको उनको बचाने की टेंशन थी, क्योंकि लोग जो है एक कंट्री से एजुकेशन लेके दूसरे कंट्रीज में जाके ग्लोबल लेवल वहाँ काम कर रहे हैं, वहाँ पे भी जाके एजुकेशन ले रहे हैं, वहाँ के भी कल्चर को सीख रहे हैं, तो उन रूट्स को बचाने की टेंशन थी जो जिसके साथ एक पर्सन जुड़ा हुआ है। तो इस तरह की टेंशन थी ग्लोबल एंड लोकल। दूसरा जो है tension between universal and इंडिविजुअल, कि जो आज का जो कल्चर है वो ग्लोबलाइज्ड हो रहा है। ऐसा नहीं है कि इंडिया का जो कल्चर है वो इंडिया तक ही सीमित है या वेस्टर्न जो कल्चर है वो वेस्टर्न तक ही सीमित है। अब जो है वो किस तरह के कल्चर है, ग्लोबलाइज्ड है। वहाँ के जो नॉर्म्स हैं या वहाँ की जो चीज़ें हैं हम भी अडोप्ट कर रहे हैं, हमारी जो है वो भी अडोप्ट कर रहे हैं। तो ये क्या है, आ, मतलब आ, जो ग्लोबलाइज्ड हो गया है, जो कल्चर जो है ग्लोबलाइज्ड है, तो हमें क्या करना होगा, हमें अपने कल्चर को भी बचाना होगा, अपनी ट्रेडिशंस और जो कल्चर है, अपनी जो रूट्स हैं उनको भी बचाना है और ग्लोबल पर्सन भी बनना है ग्लोबली। तो इस तरह की एक टेंशन थी यूनिवर्सल और इंडिविजुअल के बीच में। तीसरा जो है tension between traditional and modern, कि जो हमारी जो पुरानी चीज़ें हैं क्या वो बिल्कुल व्यर्थ हैं, क्या उनको बिल्कुल भुला दिया जाए, इस तरह की बात नहीं है। हम आगे भी तभी बढ़ सकते हैं जब हम अपनी बैक को पीछे करके भी देखेंगे, यानी कि हम आगे बढ़ने के लिए हमें पीछे मुड़ के भी देखना पड़ेगा। इसमें ये बात की गई है, ठीक है आपका मॉडर्न होना जरूरी है। तो इस तरह की टेंशन थी कि मॉडर्न लोग हो रहे हैं पर हमें अपनी ट्रेडिशंस को, अपने वैल्यूज को भी बचाना है। तो ये इस तरह की टेंशन की बात की गई, tension between traditional and modern. तीसरा क्या था, tension between long term and short term consideration. कहते कि कुछ एक प्रॉब्लम इस तरह की होती हैं जिसके लिए हमें पेशेंस की ज़रूरत होती है, कुछ ऐसी स्ट्रेटजीज बनाने की ज़रूरत होती है जिनमें काफ़ी टाइम लग जाता है, तो जिनके लिए हम इंस्टेड ऑफ क्विक रेमेडीज़ कि जल्दी से इलाज की बजाय हमें पेशेंटली काम लेना पड़ता है, तभी हम उन प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं। अगर हम अभी की कंडीशंस की बात ले लें, अगर हम जैसे ये कोविड नाइन्टीन की बात ले लें अगर हम, तो शुरू में इंडिया के अंदर देखिए, शुरू के जब भी आया कोविड नाइन्टीन आया तो उस टाइम क्या किया गया, जो कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने एक डिसीजन लिया कि अभी लॉकडाउन करके रखा जाएगा। हालांकि बहुत लोगों का ये विचार था कि अगर लॉकडाउन कर दिया गया तो हमारी जो इकोनॉमी है वो बहुत पीछे चली जाएगी, ठीक है। तो पर उन्होंने एक लॉन्ग टर्म में सोचा कि इकोनॉमी को तो हम फिर भी बचा लेंगे, अगर हमारी जो पर्सन है, जो हमारी जनता है, अगर वो बची रही तो इकोनॉमी को तो हम बाद में भी बचा लेंगे। तो उन्होंने लॉन्ग टर्म इस तरह से जब प्रॉब्लम को आ, सोल, कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जिनके लिए हमें लॉन्ग टर्म सोचना होता है बजाय कि शॉर्ट टर्म। अगर वो भी ये ना सोच के कि लोगों की जान के बारे में ना सोच के सिर्फ जहान के बारे में, सिर्फ इकोनॉमी के बारे में सोचते तो वो एक शॉर्ट टर्म रेमेडी होती और बहुत जान माल का हमें बहुत नुकसान हो चुका होता है अभी तक। तो एक प्रॉपर प्लानिंग से ये एक टेंशन है कि हमें शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन, कुछ एक ऐसी प्रॉब्लम्स है जिनका हमें शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन नहीं लेना है। उस शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन से क्या होगा, फ्यूचर में फ्यूचर में हमारे लिए बहुत हार्मफुल रहती है वो चीज़ें। जैसे जब हम बात करें हमारे जो ग्लोबल लेवल पे है, हमने बहुत सारे ऐसे काम किए हैं कंट्रीज़ ने short term short term solution find out करने के लिए, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट कर ली, जो बहुत ज़्यादा एक इकोनॉमिकली आगे आगे, पर उस केस में हमने क्या कर लिया, अपने एनवायरनमेंट को ख़राब कर दिया, अपनी फ्यूचर जनरेशन के लिए कुछ नहीं छोड़ा। तो इस तरह की टेंशन थी लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म की। तीसरा जो है tension between on one hand need for competition and other the concern of equality of opportunity. किस तरह की टेंशन थी, एक तरफ तो कंपटीशन है कि कंपटीशन बना के रखना है लोगों के अंदर, कि कंपटीशन जब तक रहेगा तभी ग्रो करेगा कंट्री। अगर हम सबको इक्वली सब अपॉर्चुनिटीज दे देंगे, मतलब एक तरह का जैसे क्लास की हम बात करते हैं, सोशल क्लास की, कि सब में पैसा जो है बराबर होगा तो लोग सोचेंगे नहीं आगे बढ़ने के लिए। तो कंपटीशन जब तक रहेगा कंट्रीज के बीच में तो वो ज़्यादा ग्रोथ कर, करेंगे। एक तरफ तो हम इक्वल अपॉर्चुनिटी की बात कर रहे थे और दूसरी तरफ हम कंपटीशन की बात कर रहे थे, तो इस तरह की टेंशन थी वर्ल्ड वाइड। नेक्स्ट जो है tension between spiritual and the material, कि किस तरह की स्पिरिचुअलिटी भी लोगों के लिए ज़रूरी थी, मॉरल वैल्यूज़ भी ज़रूरी थी और मटेरियलिस्टिक होके सोचना भी ज़रूरी था। इस तरह की जो टेंशन थी मटेरियलिस्टिक एटीट्यूड और वैल्यूज़ के बीच में। अगला जो है next, tension between extraordinary expansion of knowledge and our capacity to assimilate it. अभी हमने बात की कि नॉलेज इतनी ज़्यादा, हम इंडस्ट्रियल एज से निकल के इंफॉर्मेशन एज में एंटर कर चुके हैं, इतनी ज़्यादा नॉलेज है और उस नॉलेज को एसिमिलेट करना बहुत मुश्किल काम है, एक बहुत मुश्किल काम था एजुकेशन के के लिए भी। और इसके इतनी सारी नॉलेज को एसिमिलेट करना एजुकेशन के ऊपर एक प्रेशर था, जो प्रेजेंट जो एजुकेशन थी उसके ऊपर एक प्रेशर था। curriculum के अंदर जो स्कूल curriculum है उसके अंदर नई नई चीज़ें ऐड हो रही थी। अब ये एक चैलेंज था कि उसमें से क्या इम्पोर्टेंट है, क्या चीज़ पढ़ाई जाए, वो चॉइस करना अबाउट व्हाट टू टीच, क्या क्या पढ़ाया जाए, इतनी सारी जो नॉलेज है वो नई नई नॉलेज ऐड हो रही है, तो क्या चीज़ प्राइमरी लेवल पे मतलब जिसको पहले रख के, जिसको पहले उसमें रख के प्राइमरी लेवल पे क्या पढ़ाया जाए बच्चों को, ये एक प्रेशर था एजुकेशन के ऊपर। नेक्स्ट अगर हम फीचर की बात करें, डिमांड फॉर न्यू स्किल्स। यहाँ पे अब एजुकेशन के फील्ड में जो नई नई स्किल्स की डिमांड थी, अब सिर्फ हम सिर्फ उस लिटरेसी की बात नहीं करते थे, करते हैं कि लिखना पढ़ना आपने सीख लिया बस उतनी ही लिटरेसी की बात है। अगर हम literacy, high level of literacy की बात करते हैं, for high level of literacy, numeracy, numbers के बारे में वो भी हाई लेवल की हम बात करते हैं, technological skills and the competency such as problem solving and team working abilities that are required for successful work, कि अच्छे से काम करने के लिए, सक्सेसफुली काम करने के लिए इतनी सारी स्किल्स की डिमांड है। अब डिमांड प्रेजेंट सिनेरियो में और फ्यूचर में तो और भी ज़्यादा होगी। हाई लेवल लिटरेसी की डिमांड है, न्यूमरेसी की डिमांड है, टेक्नोलॉजिकल स्किल्स आपको आनी चाहिए, आप टीम वर्क में काम करना आना चाहिए, इस तरह की स्किल्स की डिमांड है, है और आगे फ्यूचर में भी होंगी। और कहते कि इस डिमांड को, demand for these skills will remain strong in the future, future में और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी। तो इसके लिए Delors Commission ने अपनी रिपोर्ट में बोला कि इसके लिए स्पेशल तरीकों की, स्पेशल एजुकेशन की नीड होगी हमें, वर्ल्ड वाइड जो है स्पेशल एजुकेशन प्रोवाइड करने की नीड होगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें फीचर्स की, डिमांड ऑफ वर्कर्स, वर्कर्स की किस तरह है, क्योंकि क्या प्रेजेंट सिनेरियो में क्या है कि ऐसा नहीं है कि एक कोई पर्सन जो है काम करने वाला वर्कर जो है एक ही तरह के काम में सारे उम्र लगा रहता है, इस तरह का नहीं है। कई बार ऐसी सिचुएशन चेंज होती हैं, एक किसी एक कारण से या किसी दूसरे कारण से वो अपना जो काम है वो चेंज कर लेता है, अपना जो प्रोफेशन है वो चेंज कर लेता है। अब जब उसने अपना प्रोफेशन चेंज कर लिया, उसको री एजुकेट करने की और रीट्रेंड करने की ज़रूरत पड़ेगी, पड़ती है और पड़ेगी भी फ्यूचर के अंदर, तो और ज़्यादा ऐसा होगा। तो इस तरह के वो कहते हैं कि एजुकेशन को इस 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 तरह के education must change its shape and modes, इस तरह की री एजुकेशन और री ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए एजुकेशन के जो शेप है और उसका जो मोड है, जो एजुकेशन देने का मोड है, वो चेंज करना पड़ेगा। इस तरह का सिनेरियो सेटअप करना पड़ेगा एजुकेशन के फील्ड में कि अगर जो कोई वर्कर है जो अपना काम जो है ऑक्यूपेशन जो चेंज करता है, किसी दूसरे ऑक्यूपेशन में आता है, तो उस टाइम पे, जिस टाइम पे वो दोबारा से री एजुकेशन लेना चाहते हैं या री ट्रेनिंग लेना चाहता है, तो एजुकेशन में उस तरह का भी प्रोविज़न हो।
चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे क्वालिटी वर्सेस क्वांटिटी की। अब क्वालिटी मीन्स कुछ एक जो नेशंस हैं वो तो सिर्फ क्वांटिटी की बात करते हैं कि एजुकेशन इतने लोग हमारे लिटरेट हो गए हैं, इतने नहीं हो गए हैं, सिर्फ क्वांटिटी की बात होती है कि यहाँ पे सिर्फ क्वांटिटी दिखाने के लिए कि इतने लोगों को के अंदर स्किल आ गई है। जो, जो कंट्री जो हैं वाकई में ही क्वालिटी एजुकेशन के ऊपर एम्फेसाइज करते हैं तो वो अपने जो लोग हैं, जो भी पीपल हैं, उनके अंदर वैरायटी ऑफ स्किल्स को डेवलप करते हैं। सिर्फ इस, और जो वैरायटी ऑफ स्किल्स हैं वो सिर्फ इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए नहीं होनी चाहिए, इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए नहीं होगी फ्यूचर में भी, कि जो क्वालिटी, क्वालिटी एजुकेशन की आप बात करते हैं जो एक कंट्री प्रोवाइड करता है अपने पर्सन्स को, वो सिर्फ इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, फाइनेंशियल ग्रोथ के लिए नहीं होगी। हम क्वालिटी एजुकेशन में जब भी बात करेंगे तो उन, वो मॉरल वैल्यूज़ की, उस, उस कोऑपरेशन की बात करेंगे कि उस, उस जो भी नेशन जो है अपने लोगों को जो स्किल सिखाता है, ना सिर्फ वो इकोनॉमिक स्किल हैं या फाइनेंशियल जो स्किल हैं, फाइनेंशियल तौर पर आगे वाले आने वाली स्किल हैं, बल्कि ऐसे स्किल भी सिखाएं but also sophisticated form of cooperation. Cooperation जो है टीम वर्क में किस तरह से काम करना है, वर्ल्ड वाइड पीस कैसे बना के रखनी है, इस तरह की क्वालिटी एजुकेशन की बात की उन्होंने। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे, अब उन्होंने डेलर्स कमीशन के अकॉर्डिंग कि Education for 21st Century, कि फ्यूचर की जो एजुकेशन हो, 21st Century की जो एजुकेशन होगी वो किस तरह की होगी, उसकी बात की है। Education is about enlarging people's mind, कि किस तरह की एजुकेशन होगी वो लोगों को दिमाग से सोचने के लिए, उनके जो इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट करेगी, उनके माइंड को एनलार्ज करेगी, उनको ज़्यादा सोचने के लिए मजबूर करेगी, इस तरह के इमेजिन करने के लिए मजबूर करे, इमेजिनेशन की पावर उनकी डेवलप करेगी। Arousing their curiosity, assisting them to learn how to think, उनकी क्यूरियोसिटी को बढ़ाए, इस तरह की एजुकेशन हो। वो वाली नहीं कि सिर्फ नॉलेज दे दी, रट लगा ली, इस तरह की एजुकेशन की बात नहीं की। उन्होंने बात की कि 21st Century के अंदर जो एजुकेशन हो वो लोगों को सोचने के लिए मजबूर करे, how to think, कि किसी प्रॉब्लम को कैसे सोल्व करना है, इस तरह की एजुकेशन को की बात की गई है इस, इस रिपोर्ट के अंदर। सेकंड जो है, it is about preparing them for citizenship, equipping them with skills and knowledge for leading successful and fulfilling lives. वो कहते हैं कि इस तरह के सिटीजन तैयार करने हैं जो अपने कंट्री से, अपनी नेशन के साथ भी जुड़े रहें और अपने अंदर इस तरह की स्किल और नॉलेज डेवलप कर सकें ताकि वो लाइफ को पूरी तरह से जी सकें, आनंद ले सकें, अपने ऑक्यूपेशन में भी स्किल्ड हो सकें, अपने लिए जीविका भी कमा सकें, अपनी कल्चर को भी ना भूलें, अपनी कंट्री के साथ भी जुड़े रहें। इस तरह की एजुकेशन की बात की गई। तीसरा जो उन्होंने बात की है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के एजुकेशन के बारे में, it is about to helping people to learn. इसका एजुकेशन जो जो मकसद जो होगा वो सिर्फ लिटरेसी लेके आना नहीं, इस इसको लोगों को सिखाना है, उनको सिर्फ नॉलेज देना नहीं, उनको अंडरस्टैंडिंग कराना है उस चीज़ की, ठीक सोचने के लिए मजबूर करना है, और अपने and appreciate their culture, language and history, कि जो उनका अपना कल्चर है, ठीक है वो ग्लोबली काम करें, ग्लोबल नीड्स होती है कि ग्लोबल आप ग्लोबल लैंग्वेज भी सीखें, पर जो अपनी लैंग्वेज है, जो अपना कल्चर है, जो अपने ट्रेडिशंस हैं, उनको भी ना भूलें, उनको भी बचा के रखें और उनके उन अपने ट्रेडिशन के लिए, अपने कल्चर के लिए, अपने नेशन के लिए उनके अंदर क्या हो, एक इज्जत और प्यार हो। इस तरह की एजुकेशन की उन्होंने बात की। And their sense of identity and sense of belongingness to the community of which they are a part. और वो अपने आप को हमेशा जिस कम्युनिटी का वो पार्ट है, जिस नेशन का वो पार्ट है, वो उसके साथ जुड़ा हुआ महसूस करें, इस तरह की एजुकेशन की बात की गई है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के लिए। तो ये फीचर्स थे Delors Commission के। नेक्स्ट हम बात करेंगे जो Delors Commission ने ने बात की थी, goals and aims of education for twenty first century. जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के लिए जो एजुकेशन होगी उसका क्या एम और उस क्या गोल होंगे उसके। इस रिपोर्ट में इन्होंने बात की है, ब्रॉड गोल लेके चले हैं वो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के एजुकेशन के लिए। क्या गोल था कि यहाँ पे एक बैलेंस बना के चलना होगा, यूटिलिटेरियन एम को साथ लेके चलना होगा, डेवलपमेंट को भी साथ लेके चलना होगा। यूटिलिटेरियन एम मीन्स पर्सन अपना भी, अपनी डेवलपमेंट भी कर सके, अपनी पर्सनालिटी को भी डेवलप कर सके, जिसको हम एजुकेशन दे रहे हैं वो अपनी पर्सनालिटी को भी डेवलप कर कर सके और साथ साथ जो है नेशन की भी डेवलपमेंट कर सके। तो दोनों के बीच में बैलेंस बना के चला गया है। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जो एजुकेशन है उसका जो एम है कि दोनों का बैलेंस हो, पर्सन के इंडिविजुअल भी इंडिविजुअली भी वो ग्रो कर सके, उसके लिए जो भी एजुकेशन उसको प्रोवाइड कर रहे हैं उसकी उसके लिए वैल्यू हो, डे टू डे लाइफ में उसकी वैल्यू हो उसकी, और साथ में वो कंट्री की डेवलपमेंट में भी अपनी भागीदारी दे सके। तो इसके लिए जो ब्रॉड एम जो सुझाए हैं ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की एजुकेशन के लिए वो क्या थे? सबसे पहला तो equip students for productive future against a background of continuing change characterized by advances of technology. कहते कि टेक्नोलॉजी क्योंकि बहुत फास्टली चेंज हो रही है, तो हमें इस तरह से बच्चों को एजुकेशन देनी होगी, इस तरह से बच्चों को तैयार करना होगा फ्यूचर फ्यूचर के लिए कि वो इस एवर चेंजिंग जो ग्रोथ हो रही है टेक्नोलॉजी की, जो थोड़े थोड़े टाइम के बाद टेक्नोलॉजी नहीं आ जा नहीं आ जाती है, उसके साथ वो बैलेंस बना के चल सकें, उसके साथ वो काम कर कर सके। इस तरह की एजुकेशन हो, इस तरह के स्टूडेंट हमने तैयार करने हैं एजुकेशन के थ्रू कि उस जो एक जो एडवांसमेंट होती है टाइम टू टाइम, जो टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है, उसके साथ वो बैलेंस बना के चल सकें और उस सिनेरियो में भी वो काम कर सकें। दूसरा जो है इसका क्या ब्रॉड एम था, prepare students to lead fulfilling the constructive lives as citizens and members of their community, कि इस तरह के सिटीजन हमने तैयार करने हैं एजुकेशन के थ्रू कि वो अपनी कम्युनिटी के बारे में सोचें, पर किस तरह से सोचें, दिमाग से सोचें। कंस्ट्रक्टिव मीन्स उनके जो सोच है वो कैसी हो, लॉजिकल हो, इस तरह से नहीं। जैसे कई बार होता है कि हम आ, कुछ एक कम्युनिटी हैं जो लोगों में जैसे टेररिस्ट हैं जो किस तरह से बनते हैं कि एक पर्टिकुलर कम्युनिटी की तरफ आप लोगों को कि हमारी कम्युनिटी ग्रो करनी चाहिए, ये मतलब लोग जो हैं टेररिस्ट क्यों बन जाते हैं, टेररिस्ट क्यों बन जाते हैं, क्योंकि वो अपने दिमाग से नहीं सोचते हैं। तो इस तरह के हमने सिटीजन तैयार करने हैं कि वो ठीक है वो अपनी कम्युनिटी के साथ जुड़े रहें, उसको आगे बढ़ाने के लिए ए, ए, पूरे एफर्ट्स लगाएं, पर कैसे लगाएं, जो भी मतलब वो इंडोक्ट्रिनेशन ना हो उनके अंदर कि हाँ जो चीज़ बता दी बस वही उनके दिमाग में है, वो उस चीज़ के ऊपर एनालाइज करके कि क्या ये सही है या गलत है। कि जब भी जो टेररिस्ट बनते हैं वो भी किस तरह से बनते हैं कि उनके चीज़ में ये चीज़ उनके दिमाग में ये चीज़ घुसा दी जाती है, वो अपने दिमाग से सोचते नहीं है, लो लॉजिकल थिंकिंग नहीं होती है। तो इस तरह के सिटीज़न नहीं तैयार करने हैं, इस तरह के सिटीज़न तैयार करने हैं कि कम्युनिटी के साथ भी जुड़ें, उसको भी डेवलप करें और साथ साथ किस तरह से कंस्ट्रक्टिव वे से सोचें, दिमाग से सोच के, लॉजिकल वे से सोच के। तीसरा जो है क्या गोल था एजुकेशन का, nourish and enlarge the intellectual capacity of students, कि जो इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी है जो उनकी स्टूडेंट्स की, जो उनका दिमाग है, जो उनके अंदर एबिलिटी है सोचने की, इमेजिन करने की, आगे बढ़ने की, उसको नरिश किया जाए, उसको डेवलप किया जाए इंटेलेक्चुअल एबिलिटी को। लास्ट जो इसका गोल क्या था, teach students an appreciation of their culture and history, कि ये चीज़ भी हमने सिखानी है कि जो उनके ट्रेडिशंस हैं, जो उनका कल्चर्स है, कल्चर है, जिस सोसाइटी में वो रहते हैं, वो उसको अप्रिशिएट करें। दूसरे ठीक है ग्लोबल लेवल पे काम करें, जाके डेवलपमेंट करें, अपनी पर्सनल डेवलपमेंट करें, पर ग्लोबल लेवल पे किसी और कंट्री में जाके भी अपने ट्रेडिशंस को या अपने कल्चर को ना भूलें, उसके साथ जुड़े रहें, उसको अप्रिशिएट करें, उसको वो ना करें दूसरों के सामने कि हमारा कल्चर अच्छा नहीं है, ये है, वहाँ तो ये है, इस तरह से अपने कल्चर के साथ जुड़े रहें। ठीक है, ये ग्लोबल नीड है कि हमें ग्लोबली जो है एक जगह से दूसरी जगह जाके काम करना पड़ता है, पर साथ साथ इस तरह की एजुकेशन प्रोवाइड करनी है कि वो अपने कल्चर के साथ और अपने ट्रेडिशंस के साथ भी जुड़े रहें। कहते कि अब कमीशन ने ये बोला है कि जो ये उन्होंने 21st Century के जो ये गो, गोल्स और एम्स बताए हैं कि ये परमानेंट होंगे और यूनिवर्सल होंगे। These aims of education are permanent and universal. The commission say that even though the environment change and new technology accelerate, the essential objective of education must not be lost sight. कि ठीक है, time to time technology change होगी, पर जो एजुकेशन के जो ये जो भी ऑब्जेक्टिव सुझाए हैं ये चेंज नहीं होंगे, ये परमानेंट रहेंगे, ये यूनिवर्सल हैं, ग्लोबल लेवल पे हैं ये। अब Delors Commission ने अपना व्यू दिया है एजुकेशन के बारे में। Education is at heart of both personal and community development. के एजुकेशन क्या है, पर्सनल डेवलपमेंट भी करे और कम्युनिटी की भी डेवलपमेंट करे। Its mission is to enable each of us without exception to develop all our talents to full and to realize our creative potential, including responsibility for our own lives and achievement of our personal aims. उन्होंने बोला है Delors Commission ने कि एजुकेशन इस तरह की हो जो कम्युनिटी को भी साथ ले लेके चले और इंडिविजुअल की डेवलपमेंट भी कर सके, ताकि जो इंडिविजुअल है वो एक अपनी लाइफ को पूरी तरह से जी सके। किसी भी सिचुएशन में, किसी भी अगर उसको प्रॉब्लम आती है, कोई भी चेंज होता है, तो उस सिचुएशन के अंदर भी वो अपनी लाइफ को, उन प्रॉब्लम्स को ईजिली सोल्व कर सके और अपनी लाइफ को पूरी तरह से जी सके। ये तो हमने बात की goals and aims of education for 21st century की। अब हम इसका एक फंडामेंटल प्रिंसिपल भी था, fundamental principle of commission. Commission का क्या फंडामेंटल प्रिंसिपल था, क्या सिद्धांत था? Education should contribute to every person's complete development, mind, body, intelligence, sensitivity, aesthetic appreciation and spirituality. कि एजुकेशन कैसी हो, इस सिद्धांत के ऊपर बेस्ड हो, उसका ये प्रिंसिपल हो कि वो पर्सन की डेवलपमेंट करे, चाहे उसके माइंड की माइंड के बारे में है, चाहे वो उसकी इंटेलेक्चुअल एबिलिटी है, चाहे वो उसकी एस्थेटिक सेंस है, चाहे उसकी स्पिरिचुअलिटी है, चाहे उसकी कोई स्किल है, हर चीज़ को पर्सन की उस को हर तरह से उसको डेवलप करे, फुल्ली डेवलप करे। Mind, body, spirituality, moral values, हर चीज़ के अंदर अपना कंट्रीब्यूशन दे एक पर्सन को डेवलप करने में एजुकेशन। इस सिद्धांत के ऊपर बेस्ड होनी चाहिए एजुकेशन जो है 21st Century की एजुकेशन।
हर जो पर्सन है उन्होंने इस बात पे, ये भी प्रिंसिपल था 21st Century Education का कि हर व्यक्ति छोटे होते हुए भी, छोटे से ही जब भी वो छोटा होता है, इस तरह की एजुकेशन ले ताकि वो इंडिपेंडेंटली सोच सके, मतलब किसी के ऊपर डिपेंड ना रहे, डिसीजन मेकिंग उसका हो, उसका अपना हो, किसी भी काम के प्रति, किसी भी प्रॉब्लम के प्रति सोल्व करना है उसको तो उसका डिसीजन इंडिपेंडेंटली सोच सके और उसको अपना सके, जो सही है उसको अपना सके। अभी हमने बात की है कि जैसे टेररिज्म है उसमें जो वो लोग हैं इंडिपेंडेंटली नहीं सोचते हैं, सही या गलत, मतलब जैसे भीड़ के साथ शामिल ना हो, इस तरह की एजुकेशन, ये एक सिद्धांत था इसका बेसिक सिद्धांत कि भीड़ के साथ शामिल ना हो, वो इंडिपेंडेंटली सोच सके, अपनी जो एबिलिटीज़ हैं, चाहे वो मेंटल एबिलिटीज़ है, चाहे वो फिजिकल एबिलिटीज़ है, चाहे वो इमोशनल एबिलिटीज़ है, उसको पूरी तरह से डेवलप कर सके, इस तरह की एजुकेशन, इस तरह का सिद्धांत हो एजुकेशन का, 21st Century की जो एजुकेशन है। The aim of development is the complete fulfillment of man in all the richness of his personality. कि पर्सनालिटी की जो एजुकेशन का जो एम, 21st Century की जो एजुकेशन है उसका जो एम हो वो क्या है, पर्सनालिटी को डेवलप करना, एक पर्सन की पर्सनालिटी को पूरी तरह से डेवलप करना, उसकी फिजिकल, मोरल, सोशल हर तरह की डेवलपमेंट करना, ये एम हो, होगा 21st Century Education का। इसके ऊपर बेस्ड होगी, इस प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड हो 21st Century की एजुकेशन। तो आज के लिए टॉपिक के लिए इतना ही। होप कि आपको टॉपिक पसंद आया होगा। अगर आया है तो आप इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने कमेंट करना ना भूलिए। Thanks for watching this video.